Hello everyone, welcome to Chandigarh Educators. My name is Vipin Negi. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के बारे में जो कि सिविल इंजीनियरिंग के पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्दर अगर हम बात करें सब्जेक्ट की तो ऑब्वियसली बात है we are going to discuss about the strength of material. तो Strength of Material के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पे हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि why strength of material is so important for civil engineering. तो सिविल इंजीनियरिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से Strength of Material इंपॉर्टेंट क्यों है। फर्दर अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि Strength of Material जो है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और Strength of Material की बात करें तो उसके बैकग्राउंड के बारे में बात करेंगे कि किस तरीके से Strength of Material जो है डील करता है हमारे इंजीनियरिंग में। जैसे कि हमारे को यहाँ पे नाम दे रखा है Strength of Material, तो ऑब्वियसली बात है कहीं ना कहीं हम लोग उस मटेरियल के बारे में बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हम लोग उस मटेरियल के बारे में बात कर रहे हैं जो आप लोग अलग-अलग टाइप के स्ट्रक्चर्स को बनाने के लिए यूज करने वाले हो, या आप बोल सकते हैं कि इंजीनियरिंग में जो भी मटेरियल इन्वॉल्व है, या आप बोल सकते हैं ऐसे मटेरियल जिनसे हम लोग इंजीनियरिंग कर सकते हैं, तो ऑब्वियसली बात है उनके बिहेवियर को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर। अब उनके बिहेवियर को समझने के लिए क्या करना पड़ेगा? ऑब्वियसली बात है जब भी हम लोग डिफरेंट इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर्स की बात करें या डिफरेंट इंजीनियरिंग कंपोनेंट्स की बात करें तो अलग-अलग इंजीनियरिंग कंपोनेंट्स और स्ट्रक्चर के ऊपर ऑब्वियसली बात है there will be some external forces या external loads acting on that particular structure और दैट पर्टिकुलर मेंबर। तो ऑब्वियसली बात है उस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर और मेंबर के ऊपर जो एक्सटर्नल फोर्सेस हैं या एक्सटर्नल लोड लग रहे हैं उनकी वजह से किस टाइप का इफेक्ट आपको देखने को मिलता है या कौन-कौन से लोड की वजह से किस टाइप से इसका बिहेवियर देखने को मिलेगा, उसके बारे में हम लोग डिटेल में समझेंगे इस पर्टिकुलर Strength of Material के अंदर। अब बात करते हैं इसके बैकग्राउंड के बारे में कि ये Strength of Material किस तरीके से डील करता है, Strength of Material आपका आता कहां से है। चलिए, तो ये सारी कहानी आपकी शुरू होती है अप्लाइड मैकेनिक्स से। ये सारी कहानी आपकी शुरू होती है अप्लाइड मैकेनिक्स से। फर्दर अगर हम बात करें अप्लाइड मैकेनिक्स की, तो अप्लाइड मैकेनिक्स डील करता है, अप्लाइड मैकेनिक्स आगे जाके अगर हम बात करें तो अप्लाइड मैकेनिक्स डील करता है सॉलिड मैकेनिक्स से। अप्लाइड मैकेनिक्स डील करता है सॉलिड मैकेनिक्स से। और सॉलिड मैकेनिक्स की बात करें तो ऑब्वियसली बात है ये सॉलिड मैकेनिक्स अप्लाइड मैकेनिक्स का एक ब्रांच है। फर्दर जिसके अंदर, जिसके अंदर डिफरेंट बॉडीज के बारे में स्टडी होती है, जिसके अंदर अलग-अलग बॉडीज के बारे में स्टडी होती है। तो सॉलिड मैकेनिक्स जो है फर्दर आगे जाके दो टाइप के बॉडीज के बारे में बात करेगा। एक बात करेगा डिफॉर्मेबल बॉडीज के बारे में, एक बात करेगा डिफॉर्मेबल बॉडीज के बारे में, और एक बात करेगा आपका रिजिड बॉडीज के बारे में, एक बात करेगा आपका रिजिड बॉडीज के बारे में। फर्दर जब हम बात करते हैं डिफॉर्मेबल बॉडीज और रिजिड बॉडीज की, तो डिफॉर्मेबल बॉडीज ऐसी बॉडीज आप बोल सकते हैं, फॉर एग्जांपल ये हमने एक पर्टिकुलर बॉडी ले ली, इस बॉडी के ऊपर दो पॉइंट्स हमने कंसिडर कर दिए, point A and point B. Further जब इसके ऊपर मैं एक्सटर्नल लोड लगाता हूं, जब इसके ऊपर एक्सटर्नल लोड लगाता हूं तो मेरे को क्या देखने को मिलेगा कि ये जो बॉडीज हैं इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस जो है after application of that load, उस लोड के अप्लाई होने के बाद ये डिस्टेंस आपका चेंज हो जाता है। तो ऐसे बॉडीज को हम लोग डिफॉर्मेबल बॉडीज बोलेंगे, जो डिफॉर्म हो जाएंगे, जिनके दो रिस्पेक्टिव पॉइंट्स जो हैं अपना पोजीशन या अपना जो लोकेशन है वो चेंज करते हैं by the application of due to this particular load, जो ड्यू टू एक्सटर्नल लोड। तो एक्सटर्नल लोड की वजह से अपना लोकेशन अगर कोई पार्टिकल, अ, चेंज कर रहा है किसी बॉडी के अंदर, तो उस बॉडी को हम लोग जो है डिफॉर्मेबल बॉडीज के कैटेगरी में रख लेते हैं। फर्दर अगर हम बात करें रिजिड बॉडी की, तो रिजिड बॉडी इसका बिल्कुल उलट। तो कहने का मतलब है फॉर एग्जांपल मान लो ये किसी पर्टिकुलर बॉडी के अंदर दो पॉइंट्स हम कंसीडर करते हैं, पॉइंट ए और पॉइंट बी, इनके ऊपर हम लोग एक्सटर्नल लोड लगाते हैं, तो इस एक्सटर्नल लोड की वजह से इस पॉइंट ए और पॉइंट बी के लोकेशन के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ऑब्वियस सी बात है, distance will be remains constant. तो ऐसी बॉडी को बोलते हैं हम लोग रिजिड बॉडी। फर्दर अगर हम बात करें तो जहां पे हम लोग, अ, डिफॉर्मेबल बॉडीज के बारे में बात करते हैं, जहां पे हम लोग डिफॉर्मेबल बॉडीज के बारे में बात करते हैं, उसी सब्जेक्ट को हम लोग बोलते हैं Strength of Material। तो इसी सब्जेक्ट को हम लोग बोलते हैं Strength of Material। तो आप बोल सकते हैं कि Strength of Material की अगर हम बात करें तो Strength of Material के अंदर हम डिफॉर्मेबल बॉडीज के बारे में बात करते हैं, या डिफॉर्मेबल बॉडीज के ऊपर हम लोग लोड लगा के देखेंगे, या एक्सटर्नल फोर्सेस का यहाँ पे इफेक्ट हम लोग देखेंगे on deformable bodies in Strength of Material। ठीक, वेयर एज अगर हम रिजिड बॉडीज की बात करें तो रिजिड बॉडी के साथ डील करने के लिए जो सब्जेक्ट हमारे को देखने को मिलता है that is called your engineering mechanics या सिंपल मैकेनिक्स हम लोग इसको बोल सकते हैं। तो सिंपल मैकेनिक्स या इंजीनियरिंग मैकेनिक्स जो है यहां पे हम लोग डील करते हैं रिजिड बॉडीज के साथ, और Strength of Material के अंदर हम लोग डील करते हैं डिफॉर्मेबल बॉडीज के साथ। नाउ तो यहां पे हमने सबसे पहली बात तो हमने ये समझा कि ये जो Strength of Material है इसका बैकग्राउंड क्या है। तो कहीं ना कहीं Strength of Material ultimately applied mechanics का एक पार्ट है जिसके अंदर हम लोग डिफॉर्मेबल बॉडीज के बारे में बात करेंगे। तो हम लोग ऐसे बॉडीज के बारे में बात करेंगे जिनके ऊपर अगर हम लोड लगाते हैं तो वहां पे आपको कुछ डिफॉर्मेशंस देखने को मिल जाएगी। क्लियर है? तो यहाँ पे आपको कुछ डिफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी, तो उस बॉडी के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। नाउ तो सबसे पहली बात तो हमारा यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या है, तो अब हम बात करेंगे कि what is the objective of Strength of Material। तो सबसे पहली बात तो हमने यहाँ पे समझना क्या है, हमने यहाँ पे ये समझना है कि जब भी किसी भी पर्टिकुलर मेंबर के ऊपर या किसी भी पर्टिकुलर स्ट्रक्चरल कंपोनेंट के ऊपर जब एक्सटर्नल लोड लगता है तो ऑब्वियस सी बात है उस एक्सटर्नल लोड की वजह से, इस उस एक्सटर्नल लोड की वजह से कुछ इंटरनल स्ट्रेसेस या आप बोल सकते हैं कुछ इंटरनल फोर्सेस आपके डेवलप होते हैं, कुछ इंटरनल फोर्सेस आपके डेवलप होते हैं।
ऑब्वियसली बात है, जब भी हमने कुछ एक्सटर्नल लोड लगाया तो आपको ये देखने को मिलेगा कि उस पर्टिकुलर मटेरियल का किस तरीके से बिहेवियर हो रहा है, वो हमने यहाँ पे समझना है कि under the action of different types of load, under the action of different types of load आपका मटेरियल किस तरीके से बिहेव करेगा, ये हमारे को समझना है। ठीक, तो आप बोल सकते हैं यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्टिव है, बॉडी तो समझ में आ गया, डिफॉर्मेबल बॉडीज है। अब डिफॉर्मेबल बॉडीज के अंदर हम लोग क्या देखने की कोशिश कर रहे हैं, तो अगर हम डिफॉर्मेबल बॉडीज की बात करें तो कहीं ना कहीं उन बॉडीज का मुझे मैकेनिकल बिहेवियर समझना है, उन बॉडीज का मुझे मैकेनिकल बिहेवियर समझना है। किस बॉडी का मैकेनिकल बिहेवियर समझना है मुझे, उस बॉडी का मैकेनिकल बिहेवियर समझना है जिसको मैं इस्तेमाल करना चाहता हूं। किसके अंदर, हमारे स्ट्रक्चर के अंदर। कोई भी स्ट्रक्चर मैं बना रहा हूं तो ऑब्वियसली बात है उसमें अलग-अलग, अ, कंपोनेंट्स मेरे को लगाने पड़ेंगे, और अलग-अलग कंपोनेंट्स जो लगेंगे हो सकता है वो अलग-अलग मटेरियल के हों, तो ऑब्वियसली बात है और फर्दर अलग-अलग मटेरियल के तो होंगे ही होंगे, दूसरी ओर उनके ऊपर अलग-अलग टाइप के लोड भी लगेंगे। तो ऑब्वियसली बात है उस पर्टिकुलर मटेरियल के ऊपर या उस पर्टिकुलर मेंबर के ऊपर कौन-कौन से लोड लगेंगे और जो डिफरेंट टाइप के लोड लगते हैं उनके वजह से क्या-क्या इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा, वो हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं उसी बिहेवियर को हम लोग मैकेनिकल बिहेवियर बोल रहे हैं। तो मैकेनिकल बिहेवियर के अंदर अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं किसी भी, अ, स्ट्रक्चर की अगर मैं स्टेबिलिटी के बारे में बात करूँगा तो ऑब्वियसली बात है उस स्ट्रक्चर में यूज होने वाले मटेरियल की मैकेनिकल बिहेवियर को समझना हमारा प्राइम, अ, मोटिव हो जाता है। तो अगर हम मैकेनिकल बिहेवियर की बात करें तो मैकेनिकल बिहेवियर का मतलब यह है कि under the application of, under the application of external load, under the application of external load, some internal, some internal stresses will be developed, stresses will develop, stresses will develop. और फर्दर अगर हम बात करें तो जो आपके इंटरनल स्ट्रेसेस या इंटरनल फोर्सेस आपके डेवलप हो रहे हैं, इंटरनल स्ट्रेसेस या आप बोल सकते हैं इंटरनल फोर्सेस जो आपके डेवलप हो रहे हैं उनको हमारे को समझना है। और फर्दर अगर हम बात करें ये जो इंटरनल फोर्सेस हैं, ये फोर्सेस हम बात कर सकते हैं कि ये जो इंटरनल स्ट्रेसेस और फोर्सेस हैं इनको हम समझेंगे in terms of stresses, in terms of stresses, in terms of strain and in terms of deformations, and in terms of deformations. ठीक, तो कहने का मतलब ये है कि जो भी हम लोग मटेरियल यूज करने वाले हैं हमारे स्ट्रक्चर के अंदर, कहीं ना कहीं उस स्ट्रक्चर के ऊपर हम लोग डिफरेंट टाइप के लोड लगाएँगे और डिफरेंट टाइप के लोड लगाने के बाद हमें उस स्ट्रक्चर में कुछ इंटरनल फोर्सेस जनरेट होते हुए नजर आएँगे। इंटरनल फोर्सेस लाइक कुछ स्ट्रेसेस, कुछ स्ट्रेन्स या डिफॉर्मेशन एक्सेट्रा, ये सारी चीजें उस पर्टिकुलर बॉडी के अंदर डेवलप होंगे।
अब फर्दर ये जो वैल्यूज, ये जो हमारे को ये स्ट्रेसेस या स्ट्रेन्स या डिफॉर्मेशंस है, ये ये वैल्यूज हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे? ये वैल्यूज हम लोग फाइंड आउट करेंगे, या तो हम लोग थ्योरेटिकली हम लोग इसको फाइंड आउट करेंगे, या तो हम लोग इसको थ्योरेटिकली फाइंड आउट करेंगे, या हम लोग इसको जो है, या हम लोग इसको जो है एक्सपेरिमेंटली फाइंड आउट करेंगे, या हम लोग जो है इसको एक्सपेरिमेंटली फाइंड आउट करने वाले हैं। अगर हम बात करें थ्योरेटिकल और एक्सपेरिमेंटल है, दोनों की जो वैल्यूज होती है, दोनों तरीके से जो मेरे को वैल्यूज मिलती हैं, दोनों की इंपॉर्टेंस बराबर होती है। तो कहने का मतलब है चाहे थ्योरेटिकल निकालो चाहे एक्सपेरिमेंटल, यहां से आप लोग जो है वैल्यूज निकाल दो, ठीक। फर्दर अगर हम बात करें तो अगर मेरे को थ्योरेटिकल या एक्सपेरिमेंटली हम लोग यहां से वैल्यूज निकाल दें, किसकी, स्ट्रेसेस, स्ट्रेन और डिफॉर्मेशन की। अब कौन सी वैल्यूज निकालनी है मेरे को, इनकी वो वैल्यूज निकालनी है जब तक ये आपका पर्टिकुलर मटेरियल फेल नहीं होता है। तो जब तक ये पर्टिकुलर मटेरियल आपका फेल नहीं होता है तब तक इनके ऊपर मैं लोड लगाऊंगा डिफरेंट टाइप की, जिनके वजह से ये सारी चीजें डेवलप होगी और उनकी वैल्यूज मैं फाइंड आउट कर दूंगा। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर मेरे को हर मटेरियल का, अगर मेरे को हर एक मटेरियल का ये सारी बिहेवियर्स मिल जाएं under the action of different external loads, अगर मेरे को ये सारी चीजें मिल जाएं कि फेलियर तक, फेलियर तक इन सारी चीजों के अंदर किस तरीके से इसका बिहेवियर आपका हो रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है इसी को हम लोग बोलते हैं मैकेनिकल बिहेवियर, इसी को हम लोग बोलते हैं मैकेनिकल बिहेवियर। अब इस मैकेनिकल बिहेवियर के का इंपॉर्टेंस क्या है? अगर मेरे को किसी भी बॉडी का या किसी भी मेंबर का या किसी भी पर्टिकुलर मटेरियल का मैकेनिकल बिहेवियर मालूम है तो ऑब्वियस सी बात है अब मैं यहां से जो भी स्ट्रक्चर डिजाइन करूंगा वो क्या होगा, वो हमारा सेफ होगा। तो it means किसी भी स्ट्रक्चर को सेफली डिजाइन करने के लिए, किसी भी स्ट्रक्चर को सेफली डिजाइन करने के लिए we have to understand the mechanical behaviour of the particular material. अब अगर मेरे को पर्टिकुलर मटेरियल का मैकेनिकल बिहेवियर मिल जाता है तो ऑब्वियस सी बात है मैं उस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को सेफली डिजाइन कर पाऊंगा। मैकेनिकल बिहेवियर का मतलब under the effect of external loads जो भी आपके स्ट्रेसेस डेवलप हो रहे हैं, कब तक, जब तक वो फेल नहीं हो रहा है, या आप बोल सकते हैं कि फेलियर स्ट्रेसेस, स्ट्रेन या डिफॉर्मेशन हम लोग फाइंड आउट करेंगे, कैसे, थियोरेटिकली या एक्सपेरिमेंटली। क्लियर है बात? तो ऑब्वियस सी बात है आपका स्ट्रक्चर सेफ रहेगा। अब अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें, सेफ डिजाइन किसकी करनी है, safe design of structure, safe design of structures. अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर कुछ भी हो सकता है। जैसे अगर हम बात करें it can be the buildings, ये आपके बिल्डिंग्स हो सकते हैं, ये आपके ब्रिजेस हो सकते हैं, ये आपके एरोप्लेन्स हो सकते हैं, ये आपके एरोप्लेन्स हो सकते हैं। या अगर हम बात करें इसके अलावा आप लोग कोई और भी चीजें आप लोग एग्जांपल के तौर पे ले सकते हैं स्ट्रक्चर के फॉर्म में, या आप बोल सकते हैं एरोप्लेन्स के अलावा हो गया सबमरीन्स एक्सेट्रा। तो जितने भी आपके स्ट्रक्चर्स हैं उनके सेफ डिजाइनिंग के लिए हमारे को मैकेनिकल बिहेवियर समझना होता है उस पर्टिकुलर मटेरियल का जिसको आप लोग यूज करने वाले हो। तो इसका मतलब, इसका मतलब हमारे को ये समझ में आ गया कि सिविल इंजीनियरिंग के अलावा और भी बहुत सारे इंजीनियरिंग के ब्रांचेस हैं जिनका बेसिक कहीं ना कहीं Strength of Material है। तो कहने का मतलब सिविल इंजीनियरिंग के अलावा और भी बहुत सारे इंजीनियरिंग के ब्रांचेस हैं जिनके अंदर Strength of Material की जानकारी होना एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो जाता है। क्लियर है बात? तो ऑब्वियस सी बात है, जब हम इंजीनियरिंग की बात करते हैं तो एक बंदा इंजीनियरिंग तभी कर सकता है जब उसके पास कुछ मटेरियल हो, और जब तक उस मटेरियल की बिहेवियर के बारे में उसको पता नहीं है तब तक वो उसके ऊपर इंजीनियरिंग भी नहीं कर सकता है। तो कहीं ना कहीं ये सब्जेक्ट हमें उस मटेरियल के बिहेवियर के बारे में जानकारी देने वाला है। तो किस तरीके से आपका मटेरियल बिहेव करेगा under the action of different types of load, अलग-अलग लोड के अंदर किस तरीके से बिहेवियर होने वाला है, ये हम लोग इसके अंदर समझेंगे। क्लियर है बात? नाउ तो बात आती है घूम फिर के लोड के ऊपर, बात आती है घूम फिर के लोड के ऊपर। तो सबसे पहली बात तो अगर हम लोड की बात करें तो लोड होता क्या है। अगर हम लोड की बात करें तो लोड को हम लोग कैसे डिफाइन कर सकते हैं। लोड का मतलब होता है कोई भी एक्सटर्नल फोर्स किसी भी बॉडी के ऊपर जो एक्सटर्नली एक्ट कर रहा है, that is called load on that particular body. या तो आप बोल सकते हैं कि एक्सटर्नल फोर्स या कपल, या तो आप बोल सकते हैं एक्सटर्नल फोर्स या कपल किसी भी स्ट्रक्चर के ऊपर जब एक्ट कर रहा है जब वो अपने फंक्शन में है। तो अगर हम बात करें तो लोड का मतलब क्या हो सकता है, it is a combination of, it is a combination of external forces acting on a body. तो यहां पे हम बात करते हैं कि लोड का मतलब एक्सटर्नल जो फोर्सेस हैं उन सब का कॉम्बिनेशन जो किसी एक बॉडी के ऊपर एक्ट हो रहा है उसको हम लोग बोलते हैं लोड। तो that is called your load. या आप बोल सकते हैं an external force, an external force और couple acting on a body, acting on a body during its functionality, during its functionality. तो ये आप बोल सकते हैं कि जो कोई एक्सटर्नल लोड किसी बॉडी के ऊपर एक्ट कर रहा है जब आपका वो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर या बॉडी वो आपके फंक्शन में आ गई। क्लियर है बात? तो उसको बोलेंगे हम लोग एक्सटर्नल लोड।
ठीक, नाउ अगर हम लोड की बात करें तो load can be classified, load can be classified in terms of, अगर हम एप्लीकेशन के बेसिस पे बात करें तो लोड को हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं with respect to cross section of the member, कि किस तरीके से आपका लोड क्रॉस सेक्शन के अलोंग आपका लगता है। लोड को हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं with respect to time and load को हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं विद रिस्पेक्ट टू डिस्ट्रीब्यूशन। तो अगर हम बात करें तो क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो लोड को हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं with respect to, with respect to cross section of member. तो गिवन मेंबर के ऊपर जब आपका लोड लग रहा है उसके क्रॉस सेक्शन के मुताबिक हम लोग बात कर सकते हैं। लोड की अगर हम बात करें तो लोड को हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं with respect to time. Load को हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं on the basis of its distribution, on basis of, basis of distribution. अब बात करते हैं कि लोड को हम लोग क्रॉस सेक्शन के रिस्पेक्ट में किस तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं। अगर हम क्रॉस सेक्शन की बात करें तो किसी भी क्रॉस सेक्शन पे लोड को दो तरीके से लगाया जा सकता है। Number one is your perpendicular to the cross section, perpendicular to cross section and parallel to cross section, perpendicular to cross section and parallel to cross section. For example अगर हम बात करें तो देखिए जरा, तो ये मेरे पास एक मेंबर है, या आप बोल सकते हैं कि ये मेरे पास एक क्रॉस सेक्शन एरिया है किसी भी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर का, ठीक, this is a particular cross sectional area. तो मैंने क्या कहा कि लोड को मैं मेंबर के क्रॉस सेक्शन के रिस्पेक्ट में बता सकता हूं। तो अगर आप ध्यान से इस प्रोफाइल को देखें तो ये आपका सर्कुलर क्रॉस सेक्शन है, this is your circular cross section of any member. तो अगर हम बात करें तो ये जो क्रॉस सेक्शन है, अगर इस क्रॉस सेक्शन के नॉर्मल में लोड लगाता हूं, या सुनो, तो इस क्रॉस सेक्शन के, इस क्रॉस सेक्शन के रिस्पेक्ट में या इस क्रॉस सेक्शन के करस्पॉन्डिंग में कैसे लोड लगा सकता हूं? मैं क्रॉस सेक्शन के रिस्पेक्ट में दो तरीके से लोड लगा सकता हूं। एक तो इस क्रॉस सेक्शन का बिल्कुल परपेंडिकुलर, तो perpendicular to cross section as we have mentioned. दूसरा क्रॉस सेक्शन के रिस्पेक्ट में मैं कैसे लगा सकता हूं, इस तरीके से, that is parallel to cross section. तो ये जो लोड लग रहा है ये पैरेलल है क्रॉस सेक्शन का, और फर्दर अगर हम ये लोड की बात करें तो this is your acting perpendicular to the cross section. तो किसी भी क्रॉस सेक्शन के ऊपर मैं दो तरीके से लोड लगा सकता हूं, या तो परपेंडिकुलर ही या तो क्रॉस सेक्शन के पैरेलल। यस, तो ये सारी डायरेक्शन क्या हो जाएगी, parallel to the cross section. ठीक, चलिए अगर हम क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर में लोड लगाते हैं, अगर हम लोग क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर में लोड लगाते हैं तो उस लोड को हम लोग बोलते हैं नॉर्मल लोड्स, उस लोड को हम लोग बोलते हैं नॉर्मल लोड। और अगर हम लोग क्रॉस सेक्शन के पैरेलल में लोड लगाते हैं, अगर हम लोग इसको मान लो क्रॉस सेक्शन ही मान लो, इसके पैरेलल में लोड लगाते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं shear load, that is called your shear load. तो क्रॉस सेक्शन के पैरेलल में शियर लोड और क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर लगेगा तो उसको हम लोग नॉर्मल लोड बोलते हैं। ठीक, नॉर्मल लोड दो टाइप का हो सकता है, एक होता है आपका एक्सियल लोड, एक होता है आपका eccentric axial load. Eccentric axial load. अब एक और चीज मैं आपको कहना चाहूंगा कि अभी तो हम लोग यहाँ पे इसको टेबल के फॉर्म में देख रहे हैं कि with respect to cross section of the member axial load क्या होता है और इसेंट्रिक लोड क्या होता है। अब इसको जो है एक बार हम लोग इस टेबल को कंप्लीट करेंगे एंड then हम लोग इसको एक पर्टिकुलर डायग्राम के अंदर हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि एक्सियल लोड क्या होता है, इसेंट्रिक लोड क्या होता है, इसेंट्रिसिटी किसको बोलते हैं। फर्दर हम लोग शियर लोड के बारे में बात करेंगे। शियर लोड में आ, आगे हम बात करेंगे कि आपका ट्रांसवर्स जो आपका शियर लोड होता है, इसेंट्रिक ट्रांसवर्स शियर लोड होता है, तो इसको हम लोग बहुत अच्छी तरीके से समझने वाले हैं। अब देखो जरा, अब, अब थोड़ी बहुत जानकारी मैं आपको यहीं पर भी दे देता हूँ। एक्सियल लोड की अगर हम बात करें तो वो लोड, वो लोड जिस जो किसी एक्सिस के अलोंग लगता है that is called axial load. अब ये कौन सी एक्सिस की बात कर रहा है, ये अगर हम बात करें ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग जो लोड लगता है उसको हम लोग बोलते हैं एक्सियल लोड। किसके अलोंग? लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग। अब लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस क्या है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे जस्ट इस टॉपिक को डिस्कस करने के बाद, ठीक है। तो अलग-अलग एक्सिस के बारे में हम लोग जानकारी ले लेंगे इसके बाद। ठीक, इसेंट्रिक एक्सियल लोड क्या होता है? इसेंट्रिक एक्सियल लोड, जो एक्सियल लोड है उससे इसेंट्रिसिटी होगी, मतलब एक्सियल लोड वो लोड जो आपके लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग लग रहा है, या आप बोल सकते हैं फॉर एग्जांपल, अब इसको देख ही लो यहाँ पे, फॉर एग्जांपल ये आपका कोई मेंबर है, इस मेंबर का ये जो एक्सिस है इसको बोल रहा हूं मैं लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस। इस मेंबर का ये एक्सिस है that is called your longitudinal axis. अब इस लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के ऊपर अगर लोड लग रहा है, ये समझ लो, इस लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के ऊपर अगर लोड लग रहा है that is called your what, axial load. तो इसको हम लोग बोल रहे हैं एक्सियल लोड। क्लियर है बात? नेचर की बात अभी हम लोग करेंगे इसके बाद। तो इसको हम बोल सकते हैं एक्सियल टेंसाइल लोड। अब अगर हम बात करें तो अगर आपकी लोड, आपका जो लोड है वो लोड इधर लग जाए, ऑब्वियसली बात है देयर इज सम डिस्टेंस, आप बोल सकते हैं कि देयर इज अ डिस्टेंस या देयर इज अ डिफरेंस देखने को मिलेगा आपको इन दोनों लोड के बीच में, ठीक। तो अगर हम यहाँ पे पी डैश लोड की बात करें, ये जो पी डैश लोड है इसको हम लोग बोलेंगे इसेंट्रिक एक्सियल लोड। एक्सियल इसलिए क्योंकि ये लोड अभी भी किसके पैरेलल है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के पैरेलल है या लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग है। क्लियर बात? तो P dash is called your eccentric axial load and P is called your axial load, जो कि एक्सिस के ऊपर लग रहा है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के ऊपर लग रहा है, ठीक। अगर हम बात करें एक्सियल लोड और इसेंट्रिक एक्सियल लोड की, इन दोनों का नेचर कुछ भी हो सकता है, या आप बोल सकते हैं कि ये दोनों आपके दो तरीके से होते हैं, या तो टेंसाइल हो सकता है या तो ये कंप्रेसिव हो सकता है। तो it can be either tensile and it it can be either compressive load. तो ये आपका टेंसाइल भी हो सकता है, ये कंप्रेसिव हो सकता है। टेंसाइल ऑब्वियसली बात है, ये जो एरो है इस तरीके से अगर मैं शो कर रहा हूं, दैट इज इस तरीके से आपको खिंचाव देखने को मिलता है, दैट इज योर टेंशन। और अगर यही लोड अंदर की तरफ आएगा, that is called your compression. For example अगर हम बात करें तो इस पी लोड को अगर मैं ऐसे लगा देता, now this P load is called as axial compressive load. For example अगर यहां पे बात करें तो इस पी लोड को क्या बोलेंगे, एक्सियल टेंसाइल लोड। अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो पी डैश है, this P dash is called your eccentric axial tensile load. अगर आपका पी डैश यहां पे एक्ट कर रहा होता, अगर आपका पी डैश यहां पे एक्ट कर रहा होता तो ऑब्वियसली बात है इसको क्या बोलेंगे हम लोग, this is called eccentric axial compressive load. तो इसको क्या बोलेंगे, इसेंट्रिक एक्सियल कंप्रेसिव लोड। तो क्रॉस सेक्शन के रिस्पेक्ट में हमने नॉर्मल या perpendicular to the cross section हमने बात किया, दो टाइप की लोड होती है, एक होती है आपका एक्सियल लोड, एक होती है आपकी इसेंट्रिक एक्सियल लोड। दोनों का नेचर टेंसाइल भी हो सकता है, either it can be compressive. Diagrammatically भी हमने यहाँ पे देख लिया। नाउ अब बात करते हैं parallel to the cross section. तो पैरेलल टू दी जब हम लोग क्रॉस सेक्शन या क्रॉस सेक्शन के पैरेलल जब हम लोग लोड लगाते हैं तो आपका उस लोड को बोला जाता है शियर लोड। और अगर हम शियर लोड की बात करें, अगर हम लोग शियर लोड की बात करें तो शियर लोड भी आपका दो टाइप का होता है, that is transverse shear load and eccentric transverse shear load and eccentric transverse shear load. तो ऑब्वियसली बात है, तो आपका जो शियर लोड है या parallel to the cross section जब आपका लोड लगता है तो इसको हम लोग दो तरीके से बात कर सकते हैं, that is called transverse shear load and either it is called eccentric transverse shear load. इसको हम लोग डायग्राम में देख लेंगे थोड़ी देर के बाद। फर्दर अगर हम बात करें विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो टाइम के रिस्पेक्ट में हम लोग लोड को दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। एक होता है आपका स्टैटिक लोड और एक होता है आपका डायनेमिक लोड। एक होता है आपका स्टैटिक लोड, एक होता है आपका डायनेमिक लोड। स्टैटिक लोड की बात करें तो स्टैटिक लोड किसको बोला जाता है? स्टैटिक लोड की बात करें तो स्टैटिक लोड के अंदर कौन-कौन से लोड्स आते हैं? एक तो आता है आपका डेड लोड, तो dead loads comes in the category of static load. और दूसरा अगर हम बात करें gradually applied load, gradually applied load, तो ग्रेजुअली अप्लाइड लोड ये भी आपका स्टैटिक लोड के अंदर आ जाएगा। अब डेड लोड और ग्रेजुअली अप्लाइड लोड में फर्क क्या है? डेड लोड का मतलब ऐसा लोड जो कि टाइम के रिस्पेक्ट में कभी चेंज नहीं होगा, या आप बोल सकते हैं ऐसा लोड जो कि वहीं पे पड़ा रहेगा, that is called dead load, जिसकी वैल्यू हमेशा कांस्टेंट होगी, so that is called dead load. Further अगर हम बात करें gradually applied load, gradually applied load का मतलब धीरे धीरे आप लोग इस लोड को बढ़ाओगे, तो इसको बोलते हैं हम लोग ग्रेजुअली अप्लाइड लोड। तो ग्रेजुअली अप्लाइड लोड को भी हम लोग स्टैटिक लोड की कैटेगरी में लेकर आते हैं। तो ग्रेजुअली अप्लाइड लोड भी आपका स्टैटिक लोड की कैटेगरी में आता है। फॉर एग्जाम्पल ये आपका कोई सरफेस है, इस सरफेस के ऊपर ये हमने कोई भी चीज हमने इस सरफेस के ऊपर रख दी, तो अगर इस सरफेस के ऊपर ये चीज हमेशा यहीं पर रह रही है, ये चीज कहीं पे चल नहीं पा रही है, कहीं पे मूव नहीं हो रही है, तो इसको हम लोग बोलते हैं डेड लोड। तो इसको हम लोग बोलते हैं डेड लोड। क्लियर बात। अब ग्रेजुअली अप्लाइड लोड क्या हो गया, ये मैंने रख दिया एक मटेरियल या कोई भी आपने मेंबर रख दिया, इस मेंबर का वेट था फॉर एग्जांपल, अ, दो किलो का वेट था। अब मैंने क्या किया, दो किलो और फर्दर हमने इसके बाद कुछ टाइम के बाद दो किलो और डाल दिया, कुछ टाइम के बाद दो केजी और डाल दिया। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ऑब्वियस सी बात है धीरे धीरे मैंने इसके ऊपर दो लगा रहा हूँ। ऑब्वियस सी बात है अब जो अगर हम बात करें तो टोटल लोड कितना हो गया इसके ऊपर, छह केजी। तो ये छह केजी लोड जो है ये आपका स्टैटिक लोड कहलाएगा। क्यों? क्योंकि धीरे धीरे इसके ऊपर लोड बढ़ाया हमने। क्लियर बात। तो ग्रेजुअली अप्लाई लोड का मतलब धीरे धीरे लोड बढ़ाना, तो that is this is also comes in the category of static load. तो इसको स्टैटिक लोड के अंदर रखा जाता है। नाउ अगर हम बात करते हैं, अब हम बात करते हैं डायनेमिक्स के बारे में। तो डायनेमिक लोड की अगर हम बात करें, अगर हम डायनेमिक लोड की बात करें तो यहाँ पे आपके दो लोड आ जाएंगे further, that is impact load, that is your impact load and fatigue load, and fatigue load. अब इंपैक्ट लोड क्या होता है? इंपैक्ट का मतलब होता है कि बहुत तेजी से, इंपैक्ट का मतलब होता है बहुत तेजी से सडनली कोई भी लोड आ जाए, तो इंपैक्ट का मतलब सडनली अप्लाइड लोड, या आप इसको शॉक भी बोलते हैं, तो हम लोग इसको शॉक भी बोलते हैं। तो इंपैक्ट का मतलब suddenly applied load, suddenly applied load, suddenly applied load और शॉक, और शॉक, तो इसको हम लोग इंपैक्ट लोड बोलते हैं। नाउ फटीग, फटीग की बात करें तो फटीग का मतलब होता है रिवर्सिबल लोड, बार बार लगने वाला load, that is called fatigue. Fatigue की बात करें, फटीग दो टाइप का हो सकता है, एक है आपका साइक्लिक, एक है आपका साइक्लिक और दूसरा है आपका वेरिएबल। फटीग भी आपका दो तरीके से हो सकता है, that is your variable cyclic load या variable cyclic load, that is called fatigue, और या आप बोल सकते हैं दैट इज, uh, या आप बोल सकते हैं कि साइक्लिक लोड, या आप बोल सकते हैं साइक्लिक लोड। तो साइक्लिक का मतलब बार बार आ गया लोड, साइक्लिक का मतलब एक साइकिल में घूम रहा है, सही बात है कि नहीं? साइक्लिक का मतलब एक साइकिल में लोड आ रहा है, तो that is called your fatigue load. ठीक, तो लोड को हमने क्लासिफाई किया विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो टाइम के रिस्पेक्ट में static load, dynamic load. Static load में डेड लोड और ग्रेजुअली अप्लाइड लोड, डायनेमिक्स के अंदर, डायनेमिक लोड के अंदर इंपैक्ट और फटीग लोड। नाउ आगे बात करते हैं on the basis of distribution. तो डिस्ट्रीब्यूशन के बेसिस पे हम लोग लोड को कैसे डिफाइन करते हैं? तो on the basis of distribution load can be defined as, load को हम लोग डिफाइन करते हैं concentrated load, concentrated load and distributed load, and distributed load. Now अगर हम कॉन्सेंट्रेटेड लोड की बात करें, कॉन्सेंट्रेटेड लोड के अंदर क्या हो जाएगा, that is concentrated moment load या कॉन्सेंट्रेटेड पॉइंट लोड। तो कॉन्सेंट्रेटेड पॉइंट लोड और कॉन्सेंट्रेटेड मोमेंट लोड। अब कॉन्सेंट्रेटेड पॉइंट लोड और मोमेंट लोड का मतलब क्या हो गया? फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम लोग इसको समझ लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये आपका कोई मेंबर है, तो इसके ऊपर किसी एक पॉइंट पे इस तरीके से लोड लग रहा है, तो ऑब्वियसली बात है इस पॉइंट पे लग रहा है आपका ये लोड, तो इसको बोलते हैं हम लोग पॉइंट लोड। तो इसको बोलते हैं कॉन्सेंट्रेटेड पॉइंट लोड, किसी एक पॉइंट के ऊपर लग रहा है। फर्दर अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर मेंबर के ऊपर, मान लो ये कोई आपका मोमेंट एम लग रहा है इस पॉइंट के ऊपर, तो ऑब्वियसली बात है किसी एक पॉइंट के ऊपर मोमेंट आ गया, तो इसको हम लोग बोलते हैं क्या? इसको हम लोग बोलते हैं कॉन्सेंट्रेटेड मोमेंट। ठीक, फर्दर अगर हम डिस्ट्रीब्यूटेड लोड की बात करें तो यहां पर भी बहुत सारी बातें आ जाती हैं, या आप बोल सकते हैं तीन तरीके से हम लोग डिस्ट्रीब्यूटेड लोड के बारे में बात कर सकते हैं। That is UDL uniformly distributed load, UDM uniformly distributed moment, या UVL uniformly varying load. Further अगर हम बात करें तो आपका यूडीएल हो गया यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड। कहने का मतलब है कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड का मतलब क्या होता है? यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड का लोड का मतलब होता है कि आपका infinite number of point loads आपके लग रहे हैं, infinite number of point loads आपके लग रहे हैं किसी एक पर्टिकुलर लेंथ के अंदर, और इन सारे जो इन्फिनाइट लोड्स हैं, ये जितने भी इन्फिनाइट लोड्स आपके लग रहे हैं किसी एक पर्टिकुलर लेंथ के अंदर, सबका मैग्नीट्यूड सेम है या सबकी इंटेंसिटी सेम है। तो सेम इंटेंसिटी का लोड बहुत कम डिस्टेंस के अंदर लगता है किसी पर्टिकुलर लेंथ के अंदर, तो ऑब्वियसली बात है उस लोड को हम लोग बोलते हैं यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड।
फर्दर डिस्ट्रीब्यूटेड मोमेंट, बात यही है, मतलब किसी एक पर्टिकुलर लेंथ के अंदर आपका मोमेंट लग रहा है, बहुत कम डिस्टेंस में आपका मोमेंट लग रहा है, समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बहुत कम डिस्टेंस में आपका मोमेंट लग रहा है, that is called your uniformly distributed moment. अगला अगर हम बात करें तो यहाँ पे बात किया था हमने uniformly varying load, uniformly varying load, तो नाम ही समझ में आ गया क्या बोल रहा है, यूनिफॉर्मली वेरी कर रहा है, यूनिफॉर्मली वेरी कर रहा है, कहने का मतलब स्लोप आपका सेम रहेगा। जैसे, जैसे यहाँ पे जीरो है, अब आपका एक यूनिट हो जाएगा, अब आपका दो यूनिट हो जाएगा, तो इस तरीके से, इस तरीके से लेंथ के अलोंग आपका लोड बढ़ते जाएगा, इस तरीके से लेंथ के अलोंग आपका लोड बढ़ते जाएगा। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? फर्दर अगर आप ध्यान से देखो तो slope will be remain same, तो स्लोप आपका चेंज नहीं होगा, तो इसको हम लोग बोलते हैं यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड। तो यूनिफॉर्म तरीके से वेरी कर रहा है, तो मतलब स्लोप आपका कांस्टेंट रह रहा है, तो इसको बोलते हैं हम लोग uniformly varying load. This is called your uniformly varying load. तो जब तक आप लोड्स के बारे में आपको पता नहीं है या जब तक हमारे को लोड्स के बारे में जानकारी नहीं होती तब तक Strength of Material को समझना भी मुश्किल हो जाता है। तो ऑब्वियसली बात है, जब तक हम लोग लोड्स को ना समझें तब तक आपका Strength of Material को समझना मुश्किल हो जाता है। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली बात है, हमने शुरू में ही बात कर लिया था कि यहाँ पे हम लोग अलग-अलग टाइप के लोड लगाते हैं हमारे स्ट्रक्चर के अंदर या हमारे मटेरियल के ऊपर, और उस लोड के बिहेवियर को हम लोग चेक करते हैं या उस लोड के अंदर हम लोग बिहेवियर को चेक करते हैं कि आपका मटेरियल किस तरीके से बिहेव करेगा। तो इसको समझने के लिए हमने पहले लोड्स को डिफाइन किया, हमने बात किया कि कौन-कौन से टाइप के लोड हैं या लोड को हम लोग कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं। तो मेजरली हम लोग तीन टाइप से लोड को क्लासीफाई कर सकते हैं, that is, uh, with respect to cross section of the member, with respect to time and on the basis of distribution. Clear है? तो यहां तक हमने लोड के बारे में बात किया। नाउ अगर हम बात करें with respect to cross section of the member, आपके अलग-अलग लोड की एप्लीकेशन होती है। तो how this load will be applied, या किसी एक पर्टिकुलर, अ, स्ट्रक्चरल मेंबर की जब हम बात करते हैं तो उसके प्रोफाइल के अंदर, ये स्ट्रक्चर का जो प्रोफाइल जो हमारे को देखने को मिलता है उसके अंदर कौन-कौन से फेसेस आपके होते हैं और उस फेसेस के ऊपर जब डिफरेंट लोड्स लगते हैं उन लोड्स को किस तरीके से आपका, अ, नोमेनक्लेचर होता है या किस तरीके से हम लोग उसको डिफाइन करते हैं, या बिहेवियर तो हम लोग देख लेंगे आगे किस तरीके से हम लोग डिफाइन करते हैं, उसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो बाकी का जो फर्दर डिस्कशन रहेगा वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में जो है उसको समझने की कोशिश करेंगे कि किसी एक पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन के ऊपर किस तरीके से आपके लोड लगते हैं, और लोड के बाद हम लोग जो है कहीं ना कहीं Strength of Material के बारे में फिर आपकी डिस्कशन शुरू होगी। पहले हम लोग लोड्स को बहुत अच्छी तरीके से समझेंगे क्योंकि आगे जाके आपको प्रॉब्लम्स ऐसी दिखने वाली है। कैसे? आपको बोलेगा कि हमने लोड ऐसे लगाया, आपका कोई ट्रांसवर्स लोड है, आपका ट्रांसवर्स शियर लग रहा है, समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, इसेंट्रिक लोड है, ठीक है। तो उस तरीके से हमारे को पहले इस नॉमेनक्लेचर को डिकोडिंग करना है। चलिए तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.